Dear students, welcome back. एक लंबे गैप के बाद Socialism पार्ट टू लेकर के आपके सामने आए हैं। इसमें हम लोग देखेंगे rise and fall of socialism, particularly state socialism, and that's too in Eastern and Central Europe led by U S S R. तो ये जो फिनोमेना है State socialism की पूरी दुनिया में छा जाने की, वह ट्वेंटियथ सेंचुरी की एक ऐसी पॉलिटिकल इवेंट है जिसका कोई जवाब नहीं है। इनफैक्ट फासिज्म और वर्ल्ड वॉर टू के बाद या उसके बराबर में इस घटना को रखा जा सकता है। और जितना ही ड्रामेटिक या जितना ही स्पेक्टेकुलर इसका राइज था पूरी दुनिया में, जैसे कि नाइनटीन सेवेंटी तक one third of the world population socialist control में था, मोर देन फिफ्टी नेशंस जो हैं वहां पे कम्युनिस्ट पार्टी रूल करती थी। उससे भी ज़्यादा ड्रामेटिक इसका सडन फॉल था नाइनटीन एटीज़ में, लेटर नाइनटीन एटीज़, एटी नाइन से नाइंटी वन के बीच में। सो, इस लंबे event trajectory को कोशिश करेंगे आधे घंटे में समेटने की इस वीडियो में, और वो भी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। So let us begin. यदि हम देखें पास्ट ईयर्स क्वेश्चन, तो मैंने इसमें हाईलाइट किया है केवल वो क्वेश्चन जो इस वीडियो में कवर हो रहे हैं। Discuss the rise and growth of state socialism, ये हम लोग कवर करेंगे। Critically analyse the rise and fall of socialism in former Soviet Union, बिल्कुल इसको कवर करेंगे। Discuss main causes of decline of state socialism with specific reference to Europe, ये भी इसमें कवर्ड है, डिस्कस करेंगे। Discuss the factors contributing to growth of state socialism, तो जो फैक्टर्स ग्रोथ के हैं, राइज के भी, उसको भी डिस्कस करेंगे, और जो फैक्टर डिक्लाइन के हैं उसे भी हम लोग इसमें देखेंगे। Discuss main causes of decline of socialism in former Soviet Union. इससे आपको क्या नजर आता है कि क्वेश्चन जनरली ये पूछी जाती है कि राइज एंड फॉल जो State socialism का हुआ है particularly in Eastern and Central Europe led by U S S R, उसके कारण क्या थे और उसके फॉल होने के कारण क्या थे, उसके इम्पैक्ट ऑन फीचर्स क्या हैं, ये भी आपको लिखना पड़ेगा एग्जाम। यदि हम रिविजिट करें Socialism को, जस्ट टू रिकैप्चुलेट जो पिछले पार्ट वन से, तो Socialism के जो मायने हैं, it is where means of production are owned and operated by society or state. Profit is used for social welfare and distributed on the principle of equity. आपको याद होगा कि कैपिटलिज्म इसका उल्टा है, जहां मीन्स ऑफ प्रोडक्शन जो है वो प्राइवेट एंटरप्रेन्योर जो होते हैं या कैपिटलिस्ट होते हैं वो ओन करते हैं, ऑपरेट करते हैं, और जो सरप्लस लेबर या जो प्रॉफिट होता है वो भी जो है कैपिटलिस्ट एंटरप्रेन्योर रख लेता है उसे और उसको री इन्वेस्ट करता है अपने बिजनेस में और ज्यादा प्रॉफिट कमाता है। So that is capitalism. उसके अगेंस्ट Socialism में इसका जस्ट रिवर्स होता है, जहां means of productions are owned and operated by society as a whole और स्टेट रिप्रेजेंटेड बाय सोसाइटी।
इसलिए जो Socialism इन प्रैक्टिस जो होता है वो State socialism के फॉर्म में हुआ। वहां सोसाइटी क्या है, state was representing society, so means of productions were mostly owned and operated by state. Private property and enterprise are regulated heavily. Progressive taxation होता है, मतलब जितना इनकम होगा उतना ही ज्यादा टैक्सेशन। वेलफेयर स्टेट है, सुपर वेलफेयर स्टेट, जहां पे फ्री और subsidise education, health care, social security, public facility ये सब दी जाती है। Income distribution to lessen inequality. तो these are the socialism in practice, जिसको स्टेट लेड Socialism या State socialism कहते हैं। But it also converted into a kind of totalitarian state. Totalitarian state का मायने क्या होता है, जहां state led by single party rule, that was communist party, decides all aspect of socio political factors of society या socio political aspects of society. सारे जो सोसाइटी में कैसा रूल होगा, नॉर्म होगा, बिहेवियर होगा, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर क्या होगा, इवन जो कल्चरल एस्पेक्ट है उसको भी जो है पार्टी और स्टेट कंट्रोल करने लगती है। इक्वलिटी ऑफ आउटकम को प्रेफरेंस दिया जाता है फ्रीडम और लिबर्टी के ऊपर में, पर्टिकुलरली इंडिविजुअल फ्रीडम। और पॉजिटिव फ्रीडम का वो कॉन्सेप्ट याद कीजिए, ईसाया बर्लिन जो कहते हैं स्लिपरी स्लोप, जहां पे कि स्टेट जो है पॉजिटिव फ्रीडम के नाम पे कि हम आपको फ्री कर रहे हैं, आपके ही सेल्फ, हायर सेल्फ को गाइड कर रहे हैं, स्टेट जो है इंडिविजुअल के लाइफ को गाइड करने लगती है कि उसको क्या खाना चाहिए, क्या पहनना चाहिए, कैसा सोचना चाहिए, क्या इंटरटेनमेंट होना चाहिए, उसका आइडियोलॉजिकल बेंट कैसा होना चाहिए, ये पूरा इंडोक्ट्रिनेशन होने लगता है। तो स्टेट जो है पूरी तरह से सोसाइटी और इंडिविजुअल के हर लाइफ के और उसके पार्ट को जो है अपने कब्जे में ले लेता है। This is totalitarian state, और वो भी फोर्स से, ये कोई समझा बुझा कर नहीं, बाय कोअर्शन। कम्युनिज्म जो है ये फाइनल फॉर्म है, जो मार्क्स कहते हैं कि ये जो Socialism है ये ट्रांजिटरी स्टेट है जहाँ की डिक्टेटरशिप ऑफ प्रोलेटेरिएट होगा और फिर बाद में जो है स्टेट खत्म हो जाएगी। तो property less, classless and stateless, autonomous, self governing cooperative community होगी which will live in harmony. And वहाँ प्रिंसिपल होगा कि every one contributes as per his ability and get as per his needs. तो ये एक यूटोपिया बन के रह गया। So this is the whole concept of socialism in nutshell. यदि हम ये देखें कि राइज कैसे हुई है State socialism in Europe, अब हम मेन टॉपिक पे इस वीडियो में आते हैं कि State socialism की राइज जो हुई है particularly eastern and central Europe में, उसकी इवेंट ट्रेजेक्टरी को थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। इसकी शुरुआत होती है फॉर्मेशन ऑफ U S S R से, इसको सोवियत रूस बोलते हैं। ये इनफैक्ट जो है पंद्रह अलग अलग नेशन का एक फेडरेशन था। तभी की जो एक जो डिफेंस या कम्युनिकेशन और सिक्योरिटी ये सब एक थी, लेकिन अलग अलग नेशन थे पंद्रह, जिसमें रसिया सबसे बड़ा फलक्रम नेशन था, that was called U S S R.
नाइनटीन सेवनटीन में इसकी शुरुआत होती है, जिसको रशियन रिवॉल्यूशन कहते हैं, बोल्शेविक रिवॉल्यूशन। बोल्शेविक एक पार्टी थी, रशियन सोशल डेमोक्रेटिक का एक फैक्शन था लेड बाय लेनिन। तो बोल्शेविक रिवॉल्यूशन होती है नाइनटीन सेवनटीन में। जार का, उस समय में जार राजा होता था, उस रेजिम को उखाड़ फेंका जाता है और कम्युनिस्ट रूल की स्टार्ट होती है रसिया में। नाइनटीन ट्वेंटी से थर्टी नाइन जो इंटर वॉर पीरियड था, वर्ल्ड वॉर वन टू के बीच में, वहां पे राइज होता है कम्युनिस्ट पार्टीज का ईस्ट एंड सेंट्रल यूरोप में। यहाँ तक कि फ्रांस और इटली में भी वेरी स्ट्रॉन्ग कम्युनिस्ट मूवमेंट होता है और कम्युनिस्ट पार्टी की एस्टेब्लिशमेंट होती है। नाइनटीन ट्वेंटी टू में यू एस एस आर को फॉर्म किया जाता है फॉर्मली, यूनियन ट्रीटी साइन होती है रसिया, यूक्रेन, बेलारूस और जॉर्जिया, आर्मेनिया और अजरबैजान स्टेट के बीच में, जिस इन तीन स्टेट को जॉर्जिया, आर्मेनिया, अजरबैजान को उस समय में ट्रांस ट्रांस कॉकेशिया बोला जाता था, कॉकेशियन माउंटेन के पार। नाइनटीन ट्वेंटी फोर से थर्टी सिक्स, इस बारह साल के पीरियड में जो है reorganisation and inclusion of Central Asian Republic, Uzbekistan, Tajikistan, Kyrgyzstan, Turkmenistan और कजाकिस्तान को शामिल कर लिया जाता है यू एस एस आर में। और नाइनटीन फोर्टी में जो है बाल्टिक नेशन, एक छोटा सा सी है, बाल्टिक सी बोलते हैं, उसके टिप पे जो है लिथुआनिया, लटेविया और एस्टोनिया छोटे छोटे ब्यूटीफुल यूरोपियन कंट्री हैं, और मल्डोविया जो कि रोमानिया से काट करके बनाया जाता है, इन सब को भी जो यू एस एस आर में मिलाया जाता है। और उन्नीस सौ चालीस आते आते यू एस एस आर पंद्रह इंडिपेंडेंट नेशन का कन्फेडरेशन बन जाता है, जो कि रसिया जिसके लिए फलक्रम या सेंटर बनता है। ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर टू क्या होता है, Germany occupies occupied most of Eastern European nation, सब पे उसकी सेना ऑक्यूपाई कर लेती है और वो पहुंच जाती है मॉस्को तक। लेकिन जो रेड आर्मी, रसिया के आर्मी को रेड आर्मी कहते थे, वो उसको रोकती है, उसको पुश बैक करती है और अधिकतर जो ईस्टर्न यूरोप को है उसको रेड आर्मी रसिया की जीत लेती है। वर्ल्ड वॉर टू के बाद क्या होता है, अब आप देखिए कि जो ईस्टर्न यूरोप जिसको हम आज बोलते हैं वो रसिया ने जीत लिया था, चाहती तो रसिया पूरी तरह वहां शासन कर सकती थी, कॉलोनी बसा सकती थी या इंपीरियलिज्म, लेकिन ऐसा उसने नहीं किया। उसने क्या किया, Russia allowed after World War Two quasi independent status to Eastern European nation as its satellite nation. उसने कहा कि ठीक है तुम इंडिपेंडेंट हो गए, लेकिन जैसे ब्रिटिश ने कहा था पारामाउंटेंसी हमारे पास होगी, उस तरह पारामाउंट पावर जो है यू एस एस आर या रसिया होगा और तुमको इस कम्युनिस्ट रूल ही लाना पड़ेगा। तो by hook and by crook जो है इन सब ईस्टर्न यूरोप में जो कि एक सेमी इंडिपेंडेंट स्टेट जैसे थे, उसमें जो है कम्युनिस्ट रूल स्टैब्लिश किया गया रसिया के डायरेक्शन सपोर्ट से और फोर्स से भी समटाइम। तो Soviet imposed communist regime was established in Central and Eastern Europe. Western Europe and U S A जो है they accepted Russia's zone of influence and policy of no interference. जैसे चर्चिल ने कहा कि भाई हम जो है इसमें इंटरफेयर नहीं करेंगे। यू एस ए ने भी कहा कि हम मान लेते हैं कि ये तुम्हारा सैटेलाइट स्टेट है, तुमको जो यहाँ पे करना है। तो एक तरह से नॉन इंटरफेरेंस की नीति जो है वेस्टर्न यूरोप और यू एस ए ने अपनाया। नाइनटीन फोर्टी सेवन में जो है कॉमिनफॉर्म, पहले आपको याद होगा लेनिन ने कॉमिंटर्न एस्टेब्लिश किया था, यहाँ पे उसको बदल के कॉमिनफॉर्म कर दिया गया। कम्युनिस्ट इंफॉर्मेशन ब्यूरो जो कि एक फोरम थी, सभी कम्युनिस्ट पार्टी जो ईस्टर्न यूरोप में है उसका एक कॉमन फोरम था। नाइनटीन फिफ्टी फाइव में Warsaw Pact was signed. Warsaw Pact क्या था? It was a collective defense treaty between Soviet Union and seven other Eastern Bloc Socialist Republic of Central and Eastern Europe. एक पे यदि अटैक किया जाएगा तो दूसरा जो है सब उस पर अटैक मानेंगे और साथ देंगे। तो ये एक सिक्योरिटी डिफेंस पैक्ट था और ये नाटो जो कि वेस्टर्न यूरोप और यू एस ए का जो मिलिट्री पैक्ट था उसको काउंटर करने के लिए बना था वार्सो पैक्ट। एंड जो है चर्चिल ने ये वर्ड दिया आयरन कर्टन डाल दिया गया। आयरन कर्टन मतलब ये था कि ईस्टर्न और बाकी यूरोप को काट दिया गया, एक तरह से इंफॉर्मेशन फ्लो बंद कर दिया गया, फिजिकली जो है वॉल जैसे बर्लिन में क्रिएट किया गया। ईस्ट और सेंट्रल यूरोप पूरी तरह से रसिया और यू एस एस आर के इन्फ्लुएंस में आया फिजिकली भी, और एक तरह से पूरी तरह से जिसको बोलते हैं कि बीच में बंटवारा हो गया और एक तरह से लोहे का एक पर्दा डाल दिया गया। Then seventy sixty late sixties में ब्रेजनेव डॉक्ट्राइन आता है। जो ब्रेजनेव जो प्रेसिडेंट थे बहुत समय तक यू एस एस आर के, उनका ये डॉक्ट्राइन था कि कहीं भी यदि ईस्टर्न यूरोप सैटेलाइट नेशन में कोई नेशनलिज्म या रेजिस्टेंस होता है अगेंस्ट कम्युनिस्ट रूल तो रसिया या यू एस एस आर सीधा मिलिट्री एक्शन लेगा और उसमें कोई वेस्ट जो है या कोई कंट्री उसको इंटरफेयर नहीं करेगा। तो ये ब्रेजनेव डॉक्ट्राइन था। तो this was the event trajectory, बहुत नटशेल मैंने बताया है rise of state socialism in Europe. अब यदि थोड़ा सा और देखें कि ईस्टर्न यूरोप की कुछ प्रोमिनेंट कंट्री कैसे जो है State socialism के दायरे में आए, कैसे वो सैटेलाइट नेशन बन गए, कैसे वहां पे कम्युनिस्ट रूल एस्टेब्लिश हुआ, एक एक दो दो लाइन यदि देखें। पोलैंड में जो है सबसे पहले नाइनटीन फोर्टी फाइव में जो है वर्ल्ड वॉर टू के बाद याल्टा कॉन्फ्रेंस हुआ था, जिसमें कि यू एस ए, यू एस एस आर और यूनाइटेड किंगडम, ये तीन जो विक्टर पावर थे, इन्होंने कैसे ईस्टर्न सेंट्रल यूरोप को रीऑर्गेनाइज किया जाए, जर्मनी को कैसे काट कूट दिया जाए, इस पर जो है चर्चा हुई। उसमें कई जो है ईस्टर्न यूरोप के कंट्री की जो है नक्शा ही बदल गई, जर्मनी का कई पोर्शन काट दिया गया, पोलैंड को काट दिया गया, कई छोटे छोटे नेशन इधर उधर रीडिस्ट्रीब्यूट किए गए और उसमें जो है पोलैंड की टेरिटरी को सबसे ज्यादा हार्म हुआ, उसके काफी चीजों को काट दिया गया और उसको ईस्टर्न जर्मनी का एक पोर्शन जो है वो दिया गया। नाइनटीन फोर्टी सेवन में जो है after series of political manoeuvre जो है वहां पे कम्युनिस्ट गवर्नमेंट एस्टैब्लिश हुई। मतलब पहले कोलिशन, फिर उसके बाद कम्युनिस्ट उस पर छा जाना, फिर विरोधी लोगों को बहुत सारे तरीके से पर्ज करके मतलब हटा देना और कम्युनिस्ट रूल होना। हंगरी में उसके बाद नाइनटीन फोर्टी एट में जो है कम्युनिस्ट लीडर जो है राक्सोई, उन्होंने ओवरथ्रू कर दिया non communist elected government of Zoltan Tildy. In fact Zoltan Tildy की सरकार बनी थी चुन करके, लेकिन जो कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर राक्सोई थे उन्होंने मैन्यूवरिंग करके, मैनिपुलेशन करके उसको ओवरथ्रो किया और फिर वहां कम्युनिस्ट रूल की एस्टेब्लिशमेंट कर ली बाई फोर्स। ईस्ट जर्मनी जो है वो वेस्ट जर्मनी से काट दिया गया और नाइनटीन फोर्टी नाइन में, और उसमें ईस्टर्न पार्ट में जो सरकार डेवलप हुई या स्टेट बना उसका नाम रखा गया German Democratic Republic G D R, और जो वेस्ट जर्मनी में जो कैपिटलिस्ट सरकार बनी या लिबरल डेमोक्रेटिक सरकार बनी उसका नाम रखा गया Federal Democratic Republic of Germany F D R. तो G D R versus F D R बनी। चेकोस्लोवाकिया जो एक्चुअली दो नेशन चेक और स्लोवाक से मिलकर बनी थी, दो अलग अलग ट्राइबल पॉपुलेशन वहां नेशन मानते हैं अपने को। नाइनटीन फोर्टी फाइव में एक coalition government with communist party setup, लेकिन नाइनटीन फोर्टी एट आते आते communist leader Gottwald took over the government और सारे नॉन कम्युनिस्ट को जो है वो मिटा दिया गया। बुल्गारिया में नाइनटीन फोर्टी फाइव में इलेक्शन हुआ जहां communist led coalition government elect हुई, लेकिन नाइनटीन फोर्टी सिक्स आते आते कम्युनिस्ट गेन टोटल कंट्रोल और मोनार्की को एबोलिश कर दिया गया। यहाँ पे पहले मोनार्की थी, रोमानिया में मोनार्की थी। नाइनटीन फोर्टी फाइव में communist led coalition was elected to power. The communist gradually took control and in nineteen forty seven they abolished the monarchy और सिंगल पार्टी रूल। यदि आप देखें कि क्या कॉमन फीचर्स थे communist control of East Europe के, सब में एक कॉमन थ्रेड था कि तीन स्टेप कंट्रोल किया गया। A general coalition of left wing anti fascist forces बनता है जिसमें कि हर पार्टी होती है, कम्युनिस्ट पार्टी भी होती है जो कि कोलिशन पार्टनर होती है, but communist controlling radio, newspaper, mass communication, propaganda channels and secret police and spy. A reorganized coalition in which communists would have the upper hand and neutralize those in other parties who were not willing to accept their hegemony or supremacy. और थर्ड स्टेप था complete communist domination, purging of opposition. Purging मतलब क्या होता है? साफ सुथरा कर देना, मतलब एक्साइल में डाल देना, एक्सक्यूट कर देना, उसको मार देना, उसको अरेस्ट कर लेना। This all से अपोजिशन को पूरी तरह से मिटा दिया गया। और इन सब में रसिया और यू एस एस आर ने पूरा पूरा सपोर्ट किया इन कंट्रीज के कम्युनिस्ट पार्टीज को। So this was the common feature by which communist took control of East and Central Europe. यदि हम फीचर्स देखें जो State socialism जो राइज हुई ईस्टर्न एंड सेंट्रल यूरोप में, तो इसके चार पांच जो फीचर एकदम स्पष्ट नजर आते हैं। फर्स्ट है सिंगल पार्टी रूल।
Vanguard party representing dictatorship of proletariat. Vanguard मतलब ये होता है वो पार्टी जो कि एकदम प्राइम पार्टी है, सुप्रीम पार्टी है, मतलब जिसका कि एक बहुत बड़ा मिशन है, वो है कि शासन करना, वर्कर का रूल लाना, क्लास स्ट्रगल को जिंदा रखना और उस क्लास में वर्किंग क्लास को ऊपर लाना। ये वैनगार्ड पार्टी है जो लेनिन ने बताया था, communist party is will act as a vanguard. No difference in party and government. Party government में कोई डिफरेंस नहीं है। जो पार्टी का जनरल सेक्रेटरी होता है वही जो है गवर्नमेंट का भी हेड होता है। पार्टी हर पार्ट ऑफ गवर्नमेंट को कंट्रोल करती है, यहाँ तक कि सोसाइटी के हर सोशियो कल्चरल एस्पेक्ट को भी पार्टी कंट्रोल करती है। तो ये जो है single party rule and single party hegemony in the society also. Then second है डेमोक्रेटिक सेंट्रलाइजेशन। ये भी लेनिन की दी हुई थीसिस थी। इसमें ये कहना था कि democratic structure of communist party होगा, free election at all levels of party होगा, लेकिन जो और और जो डिसीजन मेकिंग भी पार्टी में होगी वो डेमोक्रेटिक होगी। मतलब क्या, जैसे कि आप यहाँ देखिए रसिया में या यू एस एस आर में क्या होता था, नीचे से जो है वो डेमोक्रेटिक इलेक्शन होती थी, मल्टीपल कैंडिडेट खड़े होते थे वो लेबर के सोवियत में, फिर उसके बाद लेबर सोवियत अपनी रिप्रेजेंटेटिव भेजती थी सिटी सोवियत में, सिटी सोवियत फिर डेप्टी जो कांग्रेस होती थी उसमें पीपल्स डेप्टी में भेजती थी और वो जो है सुप्रीम पोलित ब्यूरो में मेंबर भेजती थी। तो मतलब नीचे से लेके एक हायरार्की है जिसमें कि पूरी तरह डेमोक्रेटिक वे में इलेक्शन हो रहा है। पार्टी एक जरूर है लेकिन कैंडिडेट में कई हैं जो डिफरेंट डिफरेंट फोरम में, यूनिवर्सिटीज में इलेक्शन हो रहा है, फैक्ट्री में इलेक्शन हो रहा है, अदर सिटीज में इलेक्शन हो रहा है, और इस तरह के इलेक्शन से हर जो सेक्टर ऑफ सोसाइटी है वो रिप्रेजेंट हो रहा है पॉलिटिकली, लेकिन पार्टी एक है। But power was centralised in single structure, the party. ये था, तो इसको democratic but centralised, so democratic centralisation of Lenin. Then socialist and welfare state, ये तो पूरी तरह से जो वेलफेयर स्टेट था, कलेक्टिवाइजेशन ऑफ फार्मिंग, मतलब पूरे फार्म को जो इंडिविजुअल फार्मर्स थे, बड़े कुलक बोलते थे रसिया में, उनको भगा दिया गया, उनके फार्म को जो इकट्ठा करके एक कलेक्टिव फार्मिंग जो है जिसमें किया गया, जिसमें कि आ, कोई एक प्राइवेट ओनरशिप नहीं थी, गवर्नमेंट ओन थी। नेशनलाइज कर दिया गया सारे इंडस्ट्रीज को, बैंक्स को, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को। Central planning, five year plan अपनाया गया जो कि इंडिया में भी उसको कॉपी किया गया। Then government taking all economic decisions, मतलब पूरी तरह गवर्नमेंट जो है कंट्रोल्ड इकोनॉमी थी, how to produce, how much to produce, for whom to produce, ये सारा डिसीजन गवर्नमेंट ले रही है। Government ensuring free education, health care, employment, housing, almost all basic needs of the citizen. और जो मैंने बोला कि it converted into a totalitarian state, जहां पे कि प्रेस सेंसरशिप थी, इंफॉर्मेशन कंट्रोल था, आइडियोलॉजिकल डॉक्ट्रिनेशन होता था प्रोपेगेंडा के through, torture, imprisonment, exile and extermination of opposition, जो भी आइडियोलॉजिकली अपोजिशन थे उसको हटा दिया जाता था। हैवी मिलिटराइजेशन हुआ, सेक्रेट पुलिस और स्पाई सर्विस एस्टैब्लिश की गई। Virtually no role of religion, civil society, nationalism एक गंदा वर्ड बन गया, एंड पब्लिक ओपिनियन या डायलॉग और डेलिब्रेशन, इन सब का कोई रोल जो है सोशियो पॉलिटिकल लाइफ में नहीं रहा। तो these were the features of state socialism.
अब जो है हम उल्टा देखते हैं, how fall of communism happened in Eastern Bloc nation. इसकी इवेंट ट्रेजेक्टरी भी उतना ही ड्रामेटिक है। यदि हम नेशंस को ले एक एक करके, तो पोलैंड में क्या हुआ, और ये सब शुरुआत हुई नाइनटीन एटी नाइन के आसपास या एटीज़ में कहिए थी, धीरे धीरे, और फिर एवलांच हो गया एकदम all of a sudden chain reaction जो है एटी नाइन के आसपास, जिसको नाइनटीन एटी नाइन रिवॉल्यूशन भी आप कह सकते हैं। पोलैंड में क्या हुआ, सॉलिडरिटी नाम की पार्टी बनी, जो कि वहां के जो वर्कर थे, फैक्ट्री वर्कर, इंटेलेक्चुअल्स, स्टूडेंट और कैथोलिक चर्च और फार्मर्स, उसका एक कोलिशन था। They waged longest mass movement against the communist rule beginning nineteen eighty. और देखिए आयरनी क्या है, ये प्रोलेटेरिएट की सरकार, वर्कर की सरकार मार्क्स के अनुसार होनी चाहिए थी, और वर्कर्स ही जो है सॉलिडरिटी पार्टी बना करके कम्युनिस्ट गवर्नमेंट का जो है वो अपोजिशन करते हैं। उसका रीजन ये हुआ कि आपको समझना चाहिए कि ये कहीं पे भी वर्कर्स की जो है रूल नहीं थी, इलीट रूल था, बॉर्जियोजीज रूल ही था। मतलब जो पॉलिट ब्यूरो के मेंबर होते थे वो रिच लोग होते थे, अपर मिडिल क्लास के इंटेलेक्चुअल्स थे, उन्होंने कब्जा जमा लिया, और जो वर्कर्स की रूल होनी चाहिए थी, मार्क्स का जो सपना था वो कहीं बहुत पीछे रह गया। पोलैंड इसको शो करता है। सो सॉलिडेरिटी जो है, लीक वलेचा जो हम लोग जब उनको याद करते हैं तो वो सॉलिडेरिटी के बहुत बड़े लीडर थे, फैक्ट्री वर्कर थे, वर्किंग जो ट्रेड यूनियन होता है उसके लीडर थे। तो लीक वलेसा के नेतृत्व में जो है सॉलिडेरिटी मूवमेंट चला दस साल तक। नाइनटीन एटी नाइन आते आते डिसिसिव विक्ट्री हुई सॉलिडेरिटी की फ्री डेमोक्रेटिक इलेक्शन में, और पोलैंड जो है वह नॉन कम्युनिस्ट गवर्नमेंट स्टैब्लिश किया और वो फ्री हो गया सोशलिस्ट रेजिम से। हंगरी में जो है आपको याद होगा कि नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में स्टूडेंट जो है उन्होंने मास रिवॉल्यूशन किया और ओवरथ्रो कर दिया था कम्युनिस्ट रेजिम को कुछ समय के लिए, लेकिन यू एस एस आर ने मिलिट्री एक्शन किया जिसपे कि कोल्ड वॉर में बहुत टेंशन हुआ, और यहाँ पे उन्होंने टैंक ला करके, मार करके और मिटा करके वायलेंस से जो है फिर से जो है वहाँ कम्युनिस्ट रूल स्टैब्लिश किया। नाइनटीन एटी नाइन आते आते चेंज फ्रॉम इनसाइड हुआ, वहाँ पे लेनिनिज्म को एबंडन कर दिया गया, एडॉप्टेड डेमोक्रेटिक Socialism और मल्टी पार्टी इलेक्शन नाइनटीन नाइंटी में हुआ और हंगरी भी मुक्त हो गया। ईस्ट जर्मनी में तो ऐसी हवा चली नाइनटीन एटी नाइन में, इतना मास मूवमेंट हुआ, वहां से लोग वॉल को क्रॉस करके वेस्ट जर्मनी और हंगरी के रास्ते से वेस्ट जर्मनी जाने लगे, और जो है नवंबर दिसंबर आते आते नाइनटीन एटी नाइन में जर्मन वॉल जो बर्लिन बर्लिन वॉल को जो है लोगों ने तोड़ दिया। उसके साथ ही यूनिफिकेशन हो गया ईस्ट एंड वेस्ट जर्मनी का एक साल बाद, और ईस्ट जर्मनी का नाम ही जो है खत्म हो गया, वो जर्मनी बन गया। चेकोस्लोवाकिया में जो है नाइनटीन सिक्सटी एट में प्राग स्प्रिंग, मतलब एक जो है वहां पे एक रिवॉल्यूशन जैसा हुआ बहुत शांतिपूर्ण ढंग से, जिसको कि प्राग स्प्रिंग बोलते हैं। प्राग राजधानी थी चेकोस्लोवाकिया की। U S S R led Warsaw Pact forces invaded Czechoslovakia to suppress reformist movement. तो हंगरी और चेकोस्लोवाकिया दोनों में यू एस एस आर ने डायरेक्ट इंटरवेंशन किया। अक्टूबर नवंबर नाइनटीन एटी नाइन आते आते मास मूवमेंट एंड स्ट्राइक शुरू हो गई, अबंडमेंट ऑफ अबंडनमेंट हो गई communist rule in December nineteen eighty nine, free election and establishment of non communist government led by Vaclav Havel on nineteen December nineteen eighty nine. तो चेकोस्लोवाकिया भी अलग हो गई। और बाद में आपको याद होना चाहिए कि चेकोस्लोवाकिया बानवे तिरानवे आते आते दो पार्ट में बट गया, चेक रिपब्लिक और स्लोवाक रिपब्लिक, तो दो कंट्री अलग अलग बन गया। आज वो जो है फ्री लिबरल डेमोक्रेसी है और कैपिटलिस्ट वहाँ पे इकोनॉमी है। रोमानिया में जो है नवंबर नाइनटीन एटी नाइन आते आते वायलेंट मास मूवमेंट हुआ, एक तरह का छोटा सा सिविल वॉर हुआ और फॉल हो गया कम्युनिस्ट गवर्नमेंट का और वहाँ लिबरल गवर्नमेंट की एस्टेब्लिशमेंट। बुल्गारिया में नवंबर नाइनटीन एटी नाइन में nine independent organisations join together to establish the Union Democratic Forces in Bulgaria और जनवरी नाइनटीन नाइंटी में एंड ऑफ कम्युनिस्ट रूल हुआ, प्लूरल डेमोक्रेसी आई और मार्केट इकोनॉमी अडॉप्टेड। इन सारे कंट्री में जो है आप देखेंगे कि दो साल के अंदर वहां से कम्युनिस्ट रूल खत्म कर दिया गया, सभी ने जो है लिबरल डेमोक्रेसी और मार्केट इकोनॉमी को अपना लिया जो वेस्ट द्वारा सपोर्टेड था। एक तरह से अचानक जो है कम्युनिस्ट रेजिम का फॉल हो गया वेस्टर्न एंड सेंट्रल यूरोप में, ये बहुत सडन था। यदि इसके फीचर्स को देखें तो जैसा मैंने बोला कि सडननेस जो है few months to few year, कुछ जगह पे तो कुछ महीनों में आप देखिए कैसे जो है एक जैसे भड़बड़ा के गिर पड़ती है ताश के पत्ते के जैसा, या जो चेन रिएक्शन होता है उस तरह से जो है ये कम्युनिस्ट रेजिम एक के बाद एक के बाद सेंट्रल यूरोप से गायब होती चली गई। ये इंडोजेनेटिक था, स्वतः जेनेटिक, कोई बाहर से थोपा नहीं गया था। वहां पे नेशनलिज्म की जो भावना थी जो दबी हुई थी वर्ल्ड वॉर टू के बाद से, वो पूरी तरह से उभर गई जैसे ही यू एस एस आर कमजोर हुआ गोर्बाचोव के नेतृत्व में और intervention, military intervention U S S R ने आज ये पॉलिसी बंद कर दी, मतलब ब्रेजनेव डॉक्ट्रिन को जहां उन्होंने त्याग दिया, वैसे ही यहाँ पे जो है सिविल मास रेजिस्टेंस मूवमेंट शुरू हो गई, लोग सड़क पे उतर आए और उसके बाद तो एक तरह से जो है एक जिन जैसे बोतल से बाहर निकल आता है उस टाइप की हुई। Virtually no intervention by U S S R, no open role by capitalist power. In fact दोनों ही जो थे, जो U S S R और U S A western Europe, overtly इसमें इंटरफेयर नहीं कर रहे थे। ये सारा जो नाइनटीन एटी नाइन का रिवॉल्यूशन था अगेंस्ट कम्युनिज्म, वो सब स्वतः जो था वो इंडोजेनेटिक था, अपने से वो नेशनलिज्म की भावना से निकली थी। और लोग जो परेशान थे इकोनॉमिक स्लो डाउन और लेस फ्रीडम से, बंधे बंधाए लाइफ से, पुअर क्वालिटी ऑफ लाइफ से, उसका ये नतीजा था। In majority of state it was largely peaceful, इसलिए इसको वेलवेट रिवॉल्यूशन भी बोलते हैं। लेकिन कहीं कहीं पे जो है इसमें वायलेंस हुई, जैसे रोमानिया में एंड कुछ जगह पे और जो है थोड़ी बहुत लिथुआनिया में एंड मेनी जगह पे, लेकिन वायलेंट बहुत कम था, ज़्यादातर ये जो है पीसफुल वे में कम्युनिस्ट रूल खत्म हुआ। Not only change of ruling party but denouncement of communism, ये एक तरह का आइडियोलॉजिकल, सोशियो और कल्चरल भी एक तरह का ट्रांसफॉर्मेशन था। इस पूरी दुनिया में जो ईस्टर्न ब्लॉक के कंट्री थे वहां पे कम्युनिज्म को ही जो है वो हटा दिया गया, दिमाग से हटा दिया गया। आज यदि आप उस कंट्री में जाते हैं, घूमते हैं और वहाँ लोगों को बात करते हैं कम्युनिज्म के बारे में, तो they will not feel good. In fact वो उस तरह से याद करते हैं जैसे कोई काला अध्याय होता है उस टाइप से, जैसे अपने कंट्री में यदि हम ब्रिटिश रूल को किस तरह से याद करते हैं उसी जैसा जो है फीलिंग वहाँ पे, कोई बहुत ग्लोरीफाइड नहीं है। वहाँ पे कम्युनिज्म की जो पूरी अवधारणा थी उसको लोगों ने डिनाउंस कर दिया, उसको उन्होंने अपने दिमाग से ही निकाल दिया। So these are the features of fall of state socialism in Europe. अब जो है इवेंट ट्रेजेक्टरी यदि हम देखें कि यू एस एस आर कैसे बिखर गया, नाइनटीन एटी फाइव से शुरुआत करते हैं। मिखाइल गोर्बाचोव जो है चार्ज लेते हैं, यू एस एस आर के जनरल सेक्रेटरी बन जाते हैं, सुप्रीम सोवियत जो है उसके। लेकिन वो एक ऐसी शख्सियत थे, इतना उनकी जो थिंकिंग थी इतनी रिफॉर्मिस्ट थी, इतनी क्रिटिकल थिंकिंग थी, जो कोई अंदाजा नहीं लगा पाया था उस समय में जब वो उनको जनरल सेक्रेटरी बनाया गया था कि वो इतने रिफॉर्मिस्ट होंगे। उन्होंने आते आते ही ग्लासनोस्त और पेरेस्ट्रोइका, ये दोनों रशियन वर्ड है। ग्लासनोस्त का मायने होता है ओपननेस, मतलब पॉलिटिकल ओपननेस, मतलब ओपन प्रेस होगा, प्रेस की सेंसरशिप खत्म होगी, फॉरेन कंट्री के रेडियो टेलीविजन को आप सुन सकते हैं, ओपन डिस्कशन कर सकते हैं, गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज कर सकते हैं, ये सारा चीज उन्होंने लाया। मल्टी पार्टी डेमोक्रेसी और पेरेस्ट्रोइका, उसका मायने होता है रीस्ट्रक्चरिंग। ये इकोनॉमिक रीस्ट्रक्चरिंग थी जहां पे कि प्राइवेट प्रॉपर्टी को थोड़ा बहुत अलाउ किया गया, वहां पे प्राइवेट इंटरप्राइज शुरू किए गए, गवर्नमेंट ने प्राइस फिक्स करना बंद कर दिया, प्राइवेट खेती शुरू हुई और इंडस्ट्री भी जो अलाउ की गई प्राइवेट सेक्टर में, और कुछ फॉर्म ऑफ जो कैपिटलिज्म का जो फॉर्म होता है वो सब वो लाने की कोशिश हुई एक लिमिटेड वे में। तो ग्लासनोस्ट और पेरेस्ट्रोइका एक ऐसा जिन निकला जिसको कि गोर्बाचोव ने निकाला तो था कि वो रिफॉर्म कर देंगे, socialism with a human face लाएंगे, ट्रस्ट बेस लाएंगे जो स्टालिन से बहुत अलग होगी, और वो, लेकिन उनका कोई इच्छा नहीं था कि सोवियत रूस ढह जाए। लेकिन एक बार जब उन्होंने जिन को बोतल से निकाला तो फिर उनके काबू में ही नहीं रहा और उसने पूरी तरह से अगले चार साल में ही यू एस एस आर को फड़फड़ा के गिरा दिया। नाइनटीन एटी नाइन आते आते जो है रिवॉल्यूशन आपने देखा कि ईस्टर्न यूरोप में हुआ, डिमाइस हो गया कम्युनिस्ट स्टेट का वन बाय वन, जो मैंने आपको नरेट भी किया। Then fall of Berlin wall होता है नाइनटीन एटी नाइन के अंत में, यू एस एस आर जो है विड्रू कर लेती है अपनी फोर्स अफगानिस्तान से, और फर्स्ट ओपनली कंटेस्टेड इलेक्शन होता है रसिया में गोर्बाचोव के लिबरलाइजेशन के चलते, जहां पे कि new Congress of People Deputies in Russia, Russia एक फेडरेशन का एक पार्ट है, आप याद रखिए पंद्रह में से एक स्टेट, वहां पे जो पार्लियामेंट को कांग्रेस बोलते थे या कांग्रेस ऑफ पीपल डेप्यूटी, तो पार्लियामेंट में जो है मल्टी पार्टी इलेक्शन होता है उसमें नाइनटीन नाइंटी में बोरिस येल्त्सिन जो है वो प्रेसिडेंट बन जाते हैं Supreme Soviet of Russian Soviet Federative Socialist Republic. मतलब इस लंबा नाम का मतलब ये समझिए कि एक रशियन जो सरकार होती है उसके वो प्रेसिडेंट बन जाते हैं। जब तक यू एस एस आर था तब तक प्रेसिडेंट जो रसिया का होता था उसको कोई एक, एक तरह समझिए कि वो एक सेरेमोनियल पोस्ट था, नोशनल पोस्ट था। लेकिन अब जबकि यू एस एस आर की ताकत बहुत कम हो गई थी तो ये जो प्रेसिडेंट जो रसिया का होगा वो सुपर पावरफुल होने लगा। और नाइनटीन नाइंटी वन में देखिए कितनी सारी चीजें हुई और यू एस एस आर कैसे गिर पड़ा, डिसइंटीग्रेट हो गया। ओपन डेमोक्रेटिक इलेक्शन होता है प्रेसिडेंसी का, रशियन फेडरेशन का। बोरिस येल्त्सिन जो कि पहले रशियन कम्युनिस्ट पार्टी के पोलित ब्यूरो के मेंबर थे, वो वहां से रिजाइन कर देते हैं तीन चार साल पहले। वो रशियन कम्युनिस्ट पार्टी से भी रिजाइन कर देते हैं और वो प्रेसिडेंट बनते हैं रशियन रिपब्लिक के। याद रखिए कि वो रशियन रिपब्लिक के प्रेसिडेंट है, यू एस एस आर के नहीं। यू एस एस आर के प्रेसिडेंट अभी भी जो है गोर्बाचोव हैं और वो जो है सुप्रीम लीडर भी सोवियत संघ के हैं। लेकिन Boris Yeltsin one of the fifteen Russian state जो कि उसका फलक्रम था, जो सेंटर था, सेंटर ऑफ ग्रेविटी था यू एस एस आर का, उसका वो प्रेसिडेंट बन जाते हैं और वो डेमोक्रेटिक वे से इलेक्ट होते हैं, जनता के द्वारा डायरेक्ट इलेक्ट होते हैं और वो कम्युनिस्ट पार्टी से रिजाइन करते हैं। आप इन सबको देखिए तो फिर क्या होता है, अगस्त नाइनटीन नाइंटी वन में एक कू होता है, मतलब एक विरोध, एक जो इसको बोलते हैं रिवोल्ट होती है। ये एक अजीब सी रिवोल्ट थी, केवल जो चार दिन चली। इसमें जो hard line communist party polit bureau के जो मेंबर थे और के जी बी जो उनकी सीक्रेट सर्विस थी, उनके जो टॉप बॉसेस थे, उन लोगों ने मिल करके एक सपना देखा जो कि बहुत हास्यास्पद था। वो टाइम में बैक जाना चाहते थे, उनको लगता था कि वो फिर से जो है एक टोटलिटेरियन यू एस एस आर और रसिया के स्टैब्लिश करेंगे और सबको फिर अपने कब्जे में ले लेंगे, समय को पीछे ले जाना। ऐसा हुआ नहीं। उन्होंने टैंक सड़क पे निकाले क्रेमलिन के बाहर रोड पे, लेकिन बोरिस येल्त्सिन और उन पूरी जनता जो है रोड पे निकल गई, टैंक के ऊपर चढ़ गई। आप पिक्चर देख सकते हैं कैसे येल्त्सिन टैंक के ऊपर चढ़ के भाषण दे रहे हैं। बहुत सारे मिलिट्री जो बॉसेस थे उन्होंने रिफ्यूज कर दिया अपने कमांडर की बात मानने से, सेना ने रिफ्यूज कर दिया और ये जो विद्रोह था फुस फुस हो गई। तीन दिनों के अंदर में ही इन्होंने क्या किया था, हार्डलाइनर ने, जो बोरी जो गोर्बाचोव थे वो क्रीमिया में जो साउथ में है रसिया, वहां पे वो छुट्टी मना रहे थे, वहां उनको हाउस अरेस्ट कर लिया, रेडियो पे डिक्लेयर कर दिया कि उनकी तबीयत बहुत नाजुक है इसलिए हम उनको हटा रहे हैं और हम फिर से जो है शासन चलाएंगे और पुराने दिन वापस लाएंगे। लेकिन तीन दिनों के अंदर में बोरिस येल्त्सिन के नेतृत्व में उस स्ट्रीट रिवॉल्यूशन ने उसको फेल कर दिया, उस कू को, और सभी लोगों को जेल में डाल दिया गया। गोर्बाचोव वापस लौट के आते हैं लेकिन पावर विहीन, पावर पूरी तरह से बोरिस येल्त्सिन के पास चली जाती है। सितंबर नाइनटीन नाइंटी वन में जो है बाल्टिक रिपब्लिक जो लिथुआनिया, एस्टोनिया और लटीविया होते हैं वो अपने को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर देते हैं यू एस एस आर से। नवंबर नाइनटीन नाइन में Communist Party was banned in Russia by Boris Yeltsin, Communist Party को बैन कर देते हैं बोरिस येल्त्सिन, वहां पे उसकी हैसियत ही मिटा दी जाती है। और दिसंबर पच्चीस नाइनटीन नाइंटी वन को गोर्बाचोव रिजाइन करते हैं और U S S R formally dissolve कर दिया जाता है। तो these are the dramatic event trajectory of disintegration of U S S R. यदि हम फैक्टर्स को समझने की कोशिश करें कि ये जो ड्रामेटिक फॉल State socialism का Eastern, Central Europe and U S S R में हुआ, क्या हो सकते हैं। सो, जो कोई एका तो नहीं है, लेकिन ये सब कुछ फैक्टर जो हैं बहुत ऑब्वियस हैं। एक जो है वो सोशल चेंज है, इसमें जो है डेमोग्राफी बदल गई। वर्ल्ड वॉर टू के बाद एक पूरी न्यू जनरेशन आई जो कि ज़्यादा पढ़ी लिखी थी, क्योंकि मास एजुकेशन हुआ ईस्टर्न और सेंट्रल और यू एस एस आर में। जो हायर एजुकेशन वाले जो परसेंटेज पॉपुलेशन थे वो काफ़ी ज़्यादा हो गई। एक नई जो है मिडिल क्लास का राइज हुआ। Growing awareness of western cultural openness and economic prosperity, लोग जो है इवन आयरन कर्टन के बावजूद भी कई कई लोग वेस्टर्न कंट्री में जाते थे, किसी तरीके से भाग लेते थे मीटिंग्स में और अदर्स में, पर्टिकुलरली पॉलिटिकल पार्टी के ही हायर इकोलन के जो लीडर्स थे, उन्होंने जब उसकी जो प्रॉस्पेरिटी देखी, जब वहाँ टीवी भी कुछ कुछ वेस्टर्न टीवी जो है ईस्टर्न वर्ल्ड में चलते थे, उनको लगा कि क्या बात है कि वहाँ पे लोग इतने प्रॉस्पेरस हैं, इसके साथ में वो ज़्यादा फ्री भी हैं, उनको ज़्यादा इंडिविजुअल लिबर्टी है, हमको बंधन भी है और हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ लो है। तो एक तरह से जो रिएक्शन हुआ कि ये कौन सी व्यवस्था है। Then critical thinking within communist party, communist party में खुद ही जो है, क्योंकि उसके लोग जो है सबसे ज़्यादा वो इंटरमिंगल होते थे वेस्टर्न लीडर से, उनको फील होने लगा क्या ये ये सही है, क्या इसी के लिए हम लोगों ने रिवॉल्यूशन किया था इतने साल बाद, क्या ये लेबर्स की या प्रोलेटेरिएट की रिवॉल्यूशन है, क्या ये ट्रू मार्क्स और लेनिन की थॉट है। इस पे भी काफ़ी होने लगी। गोर्बाचेव उसमें से एक थे, एक पूरे बैंड की जो उनके साथ में थी जो कि क्रिटिकल थिंकिंग रखती थी। और सबसे बड़ा जो फैक्टर था वो मिखाइल गोर्बाचेव। बोरिस येल्त्सिन तो बाद में, लेकिन मिखाइल गोर्बाचेव जो एक ऐसे फिगर थे, आप इनको कालिदास समझ सकते हैं सोवियत वर्ल्ड के लिए, जो जिस डाली पे बैठे थे उसी को काट रहे थे, लेकिन उन्होंने वर्ल्ड के लिए वो चमत्कार किया जो कभी किसी ने सोचा नहीं था, अच्छा या बुरा। उन्होंने इंटरनल रिफॉर्म करना शुरू किया in the name of glasnost and perestroika. उन्होंने प्रेस को फ्री कर दिया, इंफॉर्मेशन फ्लो किया, हर तरह की फ्रीडम लाई, जनता को अलाउ किया बाहर घूमना, न्यू तरह के टीवी देखना, कपड़ा पहनना, रिलैक्स किया, प्राइवेट प्रॉपर्टी, और एक तरह से उन्होंने बोतल से ऐसे जिन को निकाला जिसमें उनको रखना संभव नहीं हुआ। लेकिन transform transformational leadership of Mikhail Gorbachev one of the main reason है। उन्होंने एक पॉलिसी जो ब्रेजनेव की डॉक्ट्रिन थी कि जहां कहीं ईस्टर्न यूरोप में सैटेलाइट नेशन में विद्रोह होगा कम्युनिस्ट रूल के अगेंस्ट, वहां सीधा टैंक जाएगी रसिया की, उस डॉक्ट्राइन को ही खत्म कर दिया। उन्होंने कहा हम नहीं करेंगे। उन्होंने आर्म रेस बंद किया, कोल्ड वॉर जो है उसको डिनाउंस किया और यूएसएस यू एस ए के प्रेसिडेंट रीगन के साथ में और बुश के साथ में और थैचर के साथ में दोस्ती बढ़ाई और एक तरह से जो है कोल्ड वॉर और Socialism दोनों का फॉल होने में मिखाइल गोर्बाचेव की बहुत बड़ी भूमिका है। इकोनॉमिक प्रॉब्लम तो सबसे बड़ा था, स्टैग्नेंट इकोनॉमी हो गई, लो प्रोडक्टिविटी थी, लो क्वालिटी थी, लो अकाउंटेबिलिटी थी, लोअर लिविंग स्टैंडर्ड था। तो लोग ये नहीं समझ पा रहे थे कि हमारी लिविंग स्टैंडर्ड क्यों पुअर है और वेस्टर्न कैपिटलिस्ट वर्ल्ड की क्यों ज़्यादा है, जबकि हम कम फ्री भी हैं, हमें जो है इंडिविजुअल फ्रीडम भी नहीं है। Rise of nationalism in Republic of U S S R एक बहुत बड़ा रीजन था। नेशनलिज्म की जो भावना थी उसको डिक्राई किया जाता था, उसको दबाया जाता था, उसको एक गंदा वर्ड माना जाता था कम्युनिस्ट वर्ल्ड में। लेकिन वो वर्ल्ड वॉर टू के बाद से ही एकदम दबी हुई थी चिंगारी, और जैसे ही यू एस एस आर वीक होने लगा, कोल्ड वॉर कम होने लगे, आयरन कर्टन रिमूव होने लगा, वैसे वैसे नेशनलिस्ट फीलिंग जो थी वो जितने यू एस एस आर के रिपब्लिक थे और जितने सैटेलाइट नेशन थे उसमें जोर शोर से आ गया और स्टूडेंट और वर्कर और इंटेलेक्चुअल सड़क पे उतर आए सिविल रेजिस्टेंस मूवमेंट के फॉर्म में। तो rise of nationalism was important factor. International context तो बहुत बड़ा था। रीगन थैचर डॉक्ट्राइन जो था उन्होंने भी बहुत हेल्प किया, इन्होंने इम्प्रूव किया वेस्ट ईस्ट के रिलेशन को और उससे भी जो है कोल्ड वॉर खत्म हुआ। और कोल्ड वॉर के खत्म होना अपने आप में जो है State socialism का पतन का कारण बन गया, क्योंकि जितना ही कोल्ड वॉर टेंशन होता था उतना ही लेजिटिमेसी मिलती थी मिलिटराइजेशन को, आयरन कर्टन को, स्पाई सर्विसेज को, के जी बी टाइप की और टाइट मिलिट्री कंट्रोल का या कोअर्सन का अपने ही पीपल पे। लोग बोलते थे चलो भाई सह लेंगे क्योंकि कोल्ड वॉर है, हमको रक्षा तो हो रही है। लेकिन एक बार कोल्ड वॉर राइवलरी खत्म हुई तो उसकी जस्टिफिकेशन ही इस टाइप की कोअर्सिव रूल की खत्म हो गई। Then you Soviet Yugoslav का स्प्लिट हुआ, आपको याद होगा कि जो टीटो थे, जो युगोस्लाविया के प्रेसिडेंट थे, कैसे उन्होंने नेहरू के साथ और नासिर के साथ मिलकर नाम मूवमेंट शुरू किया। वो बहुत पहले फिफ्टीज़ में ही यू एस एस आर से अलग हो गए, कभी उनके सैटेलाइट स्टेट नहीं बने और उन्होंने हमेशा कहा कि हम जो है एकदम इंडिपेंडेंट रहेंगे, नॉन अलाइंड रहेंगे, ना तो हम यू एस ए के साथ में हैं ना यू एस एस आर के साथ में हैं। और इसने भी बहुत धक्का पहुंचाया Socialism के राइज को और फॉल होने में हेल्प किया। इकोनॉमिक रिफॉर्म जो चाइना में हुई, डैंग जियाओपिंग ने जो नाइनटीन सेवेंटीज़ में एक ओपन डोर पॉलिसी अपनाई, यू एस ए के तरफ वो झुके और वहां पे एक तरह का कैपिटलिस्ट कम्युनिस्ट स्टेट बना, एक अजीब सी कॉम्बिनेशन जहां इकोनॉमी में जो है कैपिटलिज्म है लेकिन पॉलिटिकल कम्युनिज्म या Socialism है। तो चाइना ने एक अजीब टाइप का रास्ता दिखाया, उससे भी जो है State socialism को धक्का पहुंचा यू एस एस आर और eastern Europe. Success of mass opposition demonstration in Eastern Bloc countries जो है, जो लोग सड़क पे जब उतर आए तो उन्होंने जब चैलेंज किया कम्युनिस्ट गवर्नमेंट को तो उनके पास कोई जवाब नहीं था और एक के बाद वो जो है फैलती चली गई वायरस के जैसा, चेन इफेक्ट के जैसा, एक से एक सैटेलाइट नेशन में और फिर रिपब्लिक ऑफ यू एस एस आर में, और सभी जो है वो एक साथ ही उनका पतन एक साल के अंदर हो गया। So these are the factors for fall of state socialism in U S S R.
यदि फाइनली हम देखें कि इस जो फॉल हुई State socialism की यूरोप में, उसका इम्पैक्ट क्या पड़ा, इसके बहुत प्रोफाउंड इम्पैक्ट वर्ल्ड पॉलिटिक्स पे हुई। एंड ऑफ कोल्ड वॉर हो गया। इनफैक्ट कोल्ड वॉर का एंड होना इसका कारण भी बना और इसका जो है इफेक्ट और इम्पैक्ट भी हुआ। रिमूवल ऑफ आयरन कर्टन हुआ, dissolution of Warsaw Pact, Warsaw Pact खत्म कर दी गई। नाटो में सारे जो ईस्टर्न यूरोप के कंट्री है उसमें अधिकतर ने नाटो के अपने मेंबरशिप ले ली। आइडियोलॉजिकल विन हो गया कैपिटलिज्म का, फ्री मार्केट इकोनॉमी और लिबरल डेमोक्रेसी का, जिसको फुकुयामा कहते हैं एंड ऑफ the history, कि अब तो हिस्ट्री में कोई आइडियोलॉजिकल वॉर रहा ही नहीं और पूरी दुनिया जो है वो यूनिपोलर हो गई, हेगोमनी ऑफ यू एस ए हो गया, जो बाइपोलरिज्म थी कोल्ड वॉर की वो खत्म हो गई। Then decline of socialism in third world, आपको पता है कि जितने नए न्यू नेशन बने डीकोलोनाइजेशन के बाद, उन्होंने अधिकतर ने जो है सोशलिस्ट फिलोसफी को अपनाया। जैसे इंडिया में भी भले वो कम्युनिस्ट स्टेट नहीं थे लेकिन उन्होंने कैपिटलिज्म को अपनाया नहीं, अधिक से अधिक वो मिक्स्ड इकोनॉमी रखे, लेकिन थॉट में वो बहुत ज़्यादा सोशलिस्ट थे, झुके हुए थे यू एस एस आर और रसिया की तरफ। तो उन सब में जो है डिमाइस होना शुरू हो गया। और जो कम्युनिस्ट रेजिम थे थर्ड वर्ल्ड में, like Cambodia, Mongolia, Ethiopia, Yemen, Afghanistan, Mozambique, Nicaragua, Angola, Congo, Kenya, इन सब में जो है कम्युनिज्म का जो है ध्वस्त हो गया, डिमाइस हो गया। और आज की दुनिया में केवल पांच ट्रू कम्युनिस्ट स्टेट बचे हैं, China, Cuba, North Korea, Vietnam और लाओ। इसके अलावा कोई भी ट्रू कम्युनिस्ट स्टेट नहीं है। Then बहुत सारे नए इंडिपेंडेंट नेशन का उदय हुआ, जैसे पंद्रह नए स्टेट जो हैं रेस्ट वाइल यू एस एस आर से टूट के बने। पांच नए स्टेट जो हैं वो युगोस्लाविया के टूटने से बने, जैसे कि क्रोएशिया और मैसेडोनिया और कोसोवो, मॉन्टेनेग्रो और युगोस्लाविया जो है सर्बिया में बदल गया। तो बोस्निया, हर्जेगोविना, ये पांच स्टेट नए नए बन गए युगोस्लाविया से। और चेकोस्लोवाकिया टूट करके जो है चेक और स्लोवाक रिपब्लिक में बदल गया। तो इस तरह से दो दर्जन के आसपास जो है या बीस से चौबीस के बीच में जो है नई कंट्री जो है उनका उदय हुआ और एक कंट्री गायब भी हो गया, ईस्ट जर्मनी, जो वेस्ट जर्मनी से मिलकर जर्मनी बन गया। Then shock therapy हुई, जिसको कि कहते हैं कि बिग बिग बैंग प्राइवेटाइजेशन में शॉक थेरेपी क्या था कि वेस्टर्न पावर, कैपिटलिस्ट पावर ने कहा कि भाई तुम्हारे यहाँ कम्युनिस्ट खत्म हो गया, अब तरीका क्या है, तुम पूरी तरह प्राइवेटाइजेशन कर लो, पूरी तरह कैपिटलिज्म अपना लो। वर्ल्ड बैंक और I am F के नेतृत्व में वहां पे जो है एक गैरेज सेल हुआ, सभी को प्राइवेटाइज किया गया औने पौने दाम पे, सुपर इन्फ्लेशन हुआ, क्वालिटी ऑफ लाइफ और घट गई, लोगों की जो इनकम घट गई और एक अजीब सा इकोनॉमिक टर्मोइल आया, जिससे कि सोशियो कल्चरल टर्मोइल भी हुआ। लोग समझ नहीं पा रहे थे कि उनके साथ हो क्या रहा है।
Then finally ये जो है State socialism की फॉल ने ग्लोबलाइजेशन को बहुत बड़ी जो है रैपिडनेस दी, जो पूरी दुनिया में जो, क्योंकि जो ग्लोबलाइजेशन है वो क्या है, वो फ्री कैपिटलिस्ट इकोनॉमी का एक्सपेंशन है, उसको रोका रखा था ईस्टर्न यूरोप के कम्युनिस्ट होने ने। जैसे ही वो ध्वस्त हुई उस पूरी दुनिया में और थर्ड वर्ल्ड ने भी तुरंत तुरंत इंडिया जैसे पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश सब ने जो है स्ट्रक्चरल रिफॉर्म के नाम पे लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन किया और पूरी दुनिया जो है वो फ्री मार्केट इकोनॉमी और कैपिटलिस्ट वर्ल्ड में बदल गई और ग्लोबलाइजेशन कंप्लीट हो गया। तो these were the impact of fall of state socialism in Europe. So student, just to sum up this long discussion, Socialism is understood as social ownership and operation of means of production, distribution of profit for social welfare, and reducing inequality, of course at the cost of freedom. State socialism is a specific variant of socialism in which state owns and operates means of production, act as supreme guardian and provider for citizen. Russian Revolution in nineteen seventeen led to establishment of single-party communist rule in Russia, setting up of U S S R and communist rule in Central and Eastern Europe as satellite nation to U S S R. Most of Eastern Bloc nations were restored from German control during World War Two by Red Army of Russia. U S A and Western Europe accepted Russian influence or U S S R influence in these states. They became satellite nations to U S S R. Beginning in nineteen eighties, factors such as socio-cultural changes, poor economic conditions of communist state, rise of nationalism, transformative leadership of Gorbachev and Yeltsin, waning of Cold War, मतलब dilute हो जाना Cold War का, and many other international factors led to sudden demise of communist state during nineteen eighty-nine to ninety-one. Post-communist states faced great economic hardship and social turmoil due to shock therapy prescribed by Western capitalist power. End of Cold War, unipolar world, ideological victory of capitalism and liberal democracy, decline of socialism in third world, emergence of many new nations are main major impacts of fall of socialism in Europe. So students, thank you very much. Wish you a very happy Deepavali. See you next week. Bye. Good wishes.